नमस्कार दोस्तों, welcome to one day exam class है। देखिए, आपके railway group d exam को देखते हुए लगातार हम आपको पिछले सालों के पेपर करा रहे हैं। आज हम आपको पिछले बार का railway Group D के मैथ के सारे क्वेश्चन कराने जा रहे हैं। ये मैथ का हमारा आठवां वीडियो है। इसके पहले हमने आपको इसी प्रकार के मैथ के सात वीडियो कराए हुए हैं, जिसे आप लोग प्ले स्टोर जाकर के वहाँ पर से देख लीजिएगा। तो इस सेट में मैथ के लगभग 24 से 25 क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो चलिए देखते हैं कि आप इन 25 प्रश्नों में से कितने प्रश्नों को सही सही कर पाते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, यदि three x square plus a x minus बारह पूर्ण रूप से एक्स माइनस एट द्वारा विभाज्य हो तो ए की वैल्यू आपको बतानी है। ये चार ऑप्शन दिए गए। चलिए सबसे पहले एक बार आप लोग प्रयास करिए। देखिए एक्स माइनस एट जो है इस समीकरण को पूरी तरह से विभाज्य कर रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि एक्स माइनस एट जो है इस द्विघात समीकरण का एक मूल होगा। तो x की जगह पर अगर हम इस समीकरण में आठ रख दें तो x बराबर आठ जो है इस समीकरण को संतुष्ट करेगा। तो चलिए जहाँ जहाँ पर भी x है उसकी जगह पर हम लोग आठ रखते हैं और इस समीकरण को जीरो के बराबर करते हैं। तो आठ अठाई चौंसठ मल्टीप्लाई थ्री करेंगे आप, एट ए बनेगा माइनस बारह बराबर संतुष्ट कर रहा है, इसका मतलब इस समीकरण की वैल्यू जो आएगी वो शून्य आएगी। तो यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे एक सौ बानवे बनेगा प्लस एट ए माइनस बारह बराबर जीरो, तो एट ए बराबर आ जाएगा माइनस का एक सौ अस्सी, ठीक है। तो यहाँ पर से ए की वैल्यू आ जाएगी माइनस साढ़े बाईस। तो कौन सा ऑप्शन सही ऑप्शन होगा? डी वाला ऑप्शन सही ऑप्शन है। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप लोग पहली बार चैनल पर आए हो तो नीचे आपको लाल रंग की सब्सक्राइब की बटन दिखेगी, उसे दबाकर लाल से काली कर दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। दूसरा क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए आपको दो भिन्ने दी गई हैं, इनको आपस में जोड़ना है। ये तीन ऑप्शन आपके सामने, एक इसके नीचे है, इन्हीं तीनों ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन इसका सही ऑप्शन है। तो यहाँ पर देखिए ग्यारह बटे तेरह लिखा गया है और तेरह बटे ग्यारह लिखा गया है। तो अगर आप इसका लासा लेंगे तो आ जाएगा तेरह मल्टीप्लाई ग्यारह जो आएगा इसका लासा आ जाएगा, और ग्यारह का मल्टीप्लाई ग्यारह के साथ होगा तो एक सौ इक्कीस बनेगा, और तेरह का मल्टीप्लाई तेरह के साथ होगा तो बनेगा वन सिक्सटी नाइन। अगर इन दोनों को जोड़ेंगे तो बनेगा दो सौ नब्बे और दो सौ नब्बे बटे एक सौ तैंतालीस। तो कितनी बार जाएगा? दो बार जाएगा। दो बार जाने के बाद चार शेषफल बचेगा और एक सौ तैंतालीस नीचे हम लोग रख देंगे, तो दो सही चार बटे तैंतालीस जो आ जाएगा वो इसका सही उत्तर आ जाएगा। कौन सा ऑप्शन सही ऑप्शन होगा? इसका ए ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। तीसरा क्वेश्चन है, दो सौ उन्नीस जीरो चार का वर्गमूल कितना होगा ये आपको बताना है। ये चार ऑप्शन की आप सहायता ले सकते हैं। देखिए वर्गमूल आप भागविद की सहायता से भी निकाल सकते हैं, लेकिन मैं आपको ट्रिक के माध्यम से समझाने का प्रयास कर रहा हूँ, इसे आप लोग समझिएगा। पीछे से देखिए जोड़ा ले लीजिए जीरो चार का और दो सौ उन्नीस का, यहाँ पर से आपने जोड़ा ले लिया। अब चार जो है डिसाइड करेगा संख्या का इकाई का अंक क्या होगा। तो चार कब आ सकता है, या तो दो लास्ट में हो या तो आठ हो, क्योंकि इनका ही स्क्वायर करने पर आपको चार मिलेगा। दो का स्क्वायर करेंगे तो चार मिलेगा और आठ का स्क्वायर करेंगे तो चौंसठ, मतलब कि लास्ट में आपको चार मिल सकता है। तो संख्या एक सौ चौवालीस और एक सौ छियालीस तो हो ही नहीं सकती है, क्योंकि इसके इकाई के अंक पर दो आठ तो है ही नहीं है।
दो और आठ जो है इसका इकाई के अंक पर तीसरे और चौथे ऑप्शन में। अब 219 को देखिए 219 जो है वो किसके वर्ग के करीब है? तो 14 के वर्ग के करीब है। 14 का वर्ग एक सौ छियानवे होता है, 15 का 225 होता है, तो ज़्यादा वाले को हम नहीं लेंगे, कम वाले को लेंगे। तो संख्या आपकी निकलेगी 148 का ये वर्ग होगा और इसका वर्गमूल 148 होगा, तो डी वाला ऑप्शन जो है सही ऑप्शन है। लेकिन समझिए हमने दो को क्यों नहीं लिया, आठ को क्यों लिया? ये चौदह निकली ना संख्या, चौदह के वर्ग के करीब है, तो एक बढ़ा करके पंद्रह से इसका मल्टीप्लाई करके देखिए, चौदह मल्टीप्लाई पंद्रह करेंगे तो आएगा दो सौ दस, और दो सौ दस जो है वो दो सौ उन्नीस से छोटा है, ठीक है। अगर दो सौ उन्नीस से दो सौ दस छोटा है तो इसका मतलब हम बड़ी वाली संख्या को लेंगे। अगर यहीं पर कहीं पर इसका मल्टीप्लाई करने पर चौदह से मान लीजिए कोई संख्या बड़ी है, उससे मल्टीप्लाई करने पर 220 आ जा रहा है, तो इसका मतलब जो संख्या हमने मल्टीप्लाई की वो 220 है, तो इस इस सिचुएशन में हम छोटी वाली संख्या को लेंगे। ये ट्रिक होती है, थोड़ा थोड़ा आप आगे पढ़ेंगे तो समझते जाएंगे। इसका सही ऑप्शन होगा चौथा वाला ऑप्शन। चौथा क्वेश्चन है, एक त्रिभुज के आधार की लंबाई एक समांतर चतुर्भुज के आधार का पाँच बटे सात है। त्रिभुज और समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल समान है। त्रिभुज और समांतर चतुर्भुज की ऊंचाई का आपको रेशियो निकालना है। देखिए यहाँ पर क्षेत्रफल की बात की है, त्रिभुज और समांतर चतुर्भुज का आपको क्षेत्रफल समान दिया गया है, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, वन बाई टू आधार गुणे ऊंचाई। आधार का आपको रेशियो दिया गया है, तो हम लोग त्रिभुज के आधार का मान लेते हैं फाइव एक्स, और ऊंचाई नहीं दी है तो ऊंचाई को एच वन मान लेते हैं। अब देखिए समांतर चतुर्भुज के क्षेत्रफल क्या होता है, आधार गुणे ऊंचाई, सिर्फ आधार गुणे ऊंचाई होता है। तो आधार का यहाँ पर रेशियो दे रखा है आपको सेवन एक्स में, और ऊंचाई को हम लोग एच टू मान लेते हैं, तो H one upon H two आपको निकालना है प्रश्न के प्रश्न के अनुसार। तो ये दो मल्टीप्लाई होकर यहाँ चला जाएगा, एक से एक्स कट जाएगा, चौदह बटे पाँच जो है इनके हाइट का रेशियो आ जाएगा। तो सही ऑप्शन कौन सा ऑप्शन होगा, दूसरा ऑप्शन इसका सही ऑप्शन होगा। पांचवा क्वेश्चन है, देखिए नीचे बार ग्राफ आपको दिया गया है, दस वर्षों में कंपनी एक्स वाई जेड द्वारा बेचे गए पर्सनल कंप्यूटर की जानकारी ये बार ग्राफ आपको दिखा रहा है। तो प्रश्न में आपसे पूछा गया वर्ष 2006 में एक्स वाई जेड ने कितने पर्सनल कंप्यूटर की बिक्री की। तो 2006 को देखिए चार है, ये पाँच है, ये छः है। यहाँ पर देखिए 20 लाख, ये जितनी यूनिट लिखी गई लाख में लिखी गई है, तो 20 लाख कंप्यूटरों की बिक्री की है। सही ऑप्शन हो गया इसका तीसरा वाला ऑप्शन। आसान सा क्वेश्चन था, इसे आप देख करके आपको समझना था कि 2006 में कितने कंप्यूटर बिके हैं, तो 20 लाख कंप्यूटर बिके हैं। छठवां क्वेश्चन है, मोहन और सोहन की आयु का रेशियो आपको दे रखा है पाँच और चार का। यदि उनकी वर्तमान आयु का योग आपको 36 दे रखा है तो सोहन की वर्तमान आयु आपके लिए निकालनी है, ठीक है। बढ़िया क्वेश्चन है, लेकिन सरल क्वेश्चन है। यहाँ पर देखिए कुछ वर्ष घटाया नहीं है, बढ़ाया नहीं है, इसको आप फाइव एक्स मान लीजिए, इसको फोर एक्स, और दोनों की वर्तमान आयु का योग पूछा है तो five x plus four x बराबर नाइन एक्स दिया गया है आपको छत्तीस के बराबर, तो एक्स बराबर आ जाएगा नौ चौको छत्तीस, तो एक्स की वैल्यू अगर चार आ गई तो पूछा क्या है सोहन की, तो सोहन हो जाएगा चार चौको सोलह वर्ष का, सही ऑप्शन होगा तीसरा ऑप्शन। ठीक है, ये नंबर बढ़ाने वाले क्वेश्चन है, इन्हें आपको गलत नहीं करना है। सातवां क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए इस दशमलव की संख्याओं का आपको योग बताना है। चलिए बताने का प्रयास करिए। सिंपल सा क्वेश्चन है, अगर आप लोग दशमलव का जोड़ जानते होंगे तो इसे गलत नहीं करेंगे। सबसे पहले हम लोग दशमलव के पहले जो संख्या लिखी गई उसको जोड़ लेते हैं, तो यहाँ पर चार जो सिर्फ है वो दशमलव के पहले लिखी गई, तो चार को हम लोग इस प्रकार से लिख लेते हैं, फिर दशमलव लगा देते हैं। इसके बाद देखिए दशमलव के बाद पाँच है, तो पाँच पाँच चार नौ और इधर जीरो जीरो है, तो फोर पॉइंट नाइन बन गया। इसके बाद इसके जो दहाई का अंक होगा दशमलव के बाद का दहाई का अंक, उसको जोड़ने का प्रयास करिए। यहाँ पर पाँच है, यहाँ पर चार है, तो पाँच चार नौ, ये भी नौ यहाँ पर आएगा, यहाँ पर जीरो है तो कोई मतलब ही नहीं है। इसके बाद देखिए यहाँ पर सैकड़े के अंक को देखिए, पाँच है यहाँ पर और यहाँ पर चार है, तो यहाँ पर भी नौ बनेगा, पाँच चार नौ, और सबसे लास्ट में यहाँ पर पाँच अकेले बचेगा, तो जहाँ पर four point nine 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 five लिखा है उसे आप लोग सही कर दीजिएगा। चाहे आप नीचे लिख करके भी इसे सही कर सकते हैं, अगर लाइन में आप जोड़ पाते हैं तो अच्छी बात है, नहीं तो आप एक दूसरे के नीचे रख करके आराम से जोड़ सकते हैं। आठवां क्वेश्चन है, देखिए संख्या यहाँ पर आपको दी गई है, इसके कितने गुणक परफेक्ट क्यूब या फिर पूर्ण घन में होंगे ये आपको बताना है। चलिए प्रयास करिए आप लोग सही करने का, ऐसे क्वेश्चन बहुत आपके एग्जाम में आ रहे हैं। सबसे पहले देखिए एक एक संख्या को देखते चलिए, दो की पावर तेरह लिखा है, तो यहाँ पर तेरह जो है, तेरह को हम लोग तीन से भाग करेंगे, घन की बात की है तो तीन तीन के जोड़े बनने चाहिए, तो तीन से भाग करेंगे तो तीन चौको बारह, चार आया ना, चार प्लस एक कर लीजिए तो यहाँ पर पाँच आ जाएगा। ठीक है, हमने संख्या उठाई तीन की पावर पाँच, पाँच में देखिए एक तीन से भाग करेंगे तो एक बार जाएगा, एक बार गया तो वन प्लस वन कर लीजिए, यहाँ पर दो आ जाएगा। इसके बाद देखिए फाइव की पावर थ्री उठाएंगे तो यहाँ पर तीन बटे तीन करेंगे तो एक आएगा, इसमें भी फिर इसको एक वन प्लस वन कर लीजिए, एक बढ़ा करके यहाँ पर आप लिख लीजिए। अब यहाँ पर देखिए छः लिखा गया है तो छः बटे तीन करेंगे तो दो आ जाएगा, दो से एक बढ़ा लीजिए, यहाँ पर तीन आ जाएगा। तो पाँच दो दो तीन का आप सबका मल्टीप्लाई कर लीजिए। कह रहे हैं ना कि कितने गुणक, तो यहाँ पर पाँच दूना दस और दस दूना बीस और बीस नहीं साठ, मतलब साठ गुणक ऐसे होंगे जो या तो पूर्ण घन बनाएंगे या तो परफेक्ट क्यूब बनाएंगे। तो समझ गए आप लोग, एक बढ़ा लीजिएगा क्योंकि उसमें जो है जीरो पावर भी लेते हैं, क्योंकि दो की पावर जीरो, तीन की पावर जीरो, पाँच की पावर जीरो और सेवन की पावर जीरो भी पूर्ण घन बनाते हैं, इसलिए एक एक बढ़ा लिया जाता है। पहला ऑप्शन सही ऑप्शन है। नौवां क्वेश्चन है, किसी संख्या को बेचने पर 33% की हानि और 7% का लाभ का अंतर आपको 220 दे रखा है, तो वस्तु की लागत मूल्य आपको निकालनी है।
तो चलिए हम लोग मान लेते हैं लागत मूल्य जो है वो सौ रुपये है वस्तु की। अगर हम इसे तैंतीस रुपये हानि बेचें तो वस्तु बिकेगी सड़सठ रुपये की। अगर हम लोग इसे सात परसेंट के लाभ पर बेचें तो सौ की चीज़ एक सौ सात में बिकेगी। इसके अनुसार 220 है, हमारे अनुसार यहाँ पर अंतर कितने का है, 40 का अंतर है। तो हमारा 40 उसके 220 के बराबर होगा। तो एक बराबर कितने का आ जाएगा, यहाँ पर से काट दीजिए, 5.5 के बराबर आ जाएगा। एक बराबर 5.5 के, और हमने माना था लागत मूल्य 100, तो 100 बराबर कितने का हो जाएगा, 550 के। तो हमारा 100 उसके 550 के बराबर है। तो सही ऑप्शन कौन सा ऑप्शन होगा, डी वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। दसवां क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए आपके पास 16 क्यूब लिखा गया, उसका भाग किया गया है 8 क्यूब के साथ में, फिर उसका भाग किया गया है 2 के स्क्वायर के साथ में। तो रेलवे ने इस प्रश्न को इग्नोर क्वेश्चन की श्रेणी में डाल दिया गया था, मतलब सबको एक नंबर मिलेगा अगर किसी ने किया है या फिर नहीं किया है। तो आखिर क्यों इसे डाला गया, चलिए करने का प्रयास करते हैं। क्या इसके ऑप्शन में कोई गलती की गई थी कि प्रश्न में कोई गलती की गई थी? तो यहाँ पर देखिए 16 क्यूब लिखा गया है, तो 16 मल्टीप्लाई 16 मल्टीप्लाई 16 होगा। इसके बाद में नीचे देखिए यहाँ पर 8 क्यूब है, तो 8 से भाग करेंगे क्यूब से हम लोग, तो 8 दूनी 16, 8 दूनी 16 और 8 दूनी 16, मतलब ऊपर बचेगा 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 2 बचेगा। अब नेक्स्ट वाले पद से हम फिर इसको भाग करेंगे तो 2 मल्टीप्लाई 2 करेंगे तो 2 इसके दो ऊपर के 2 हैं कट जाएंगे, 1 2 बचेगा। तो यहाँ पर उत्तर इसका 2 आना चाहिए। और ऑप्शन भी आपको दूसरे ऑप्शन में 2 की पावर 1 लिखा मिलेगा, तो मेरे हिसाब से इसका उत्तर तो सही है, ठीक है। अगर यहाँ पर प्रश्न में 2 की पावर क्यूब कर देता, 2 की पावर क्यूब करता तो इसके सारे जो जितने दो हैं वो कट जाते हैं, इसका उत्तर 1 आ जाता। तो रेलवे के अनुसार ये प्रश्न में गलती की गई है, लेकिन जो प्रश्न बनाया गया उसके ऑप्शन जो हैं इस ऑप्शन में मिल रहे हैं, चाहे तो आप एक बार करके देख लीजिएगा। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, जर्मन सिल्वर में कॉपर जिंक निकिल का रेशियो आपको 4 3 2 का दे रखा है। चौवन किलोग्राम की इस धातु में कितने किलोग्राम जिंक और जोड़ा जाए कि नया रेशियो 2 5 1 का बन जाए। चलिए करने का प्रयास करिए। जर्मन सिल्वर में कॉपर है, जिंक है, निकिल है, ठीक है, याद रखिएगा। एक प्रश्न आपके विज्ञान के सेक्शन में पूछा जाता है कि जर्मन सिल्वर में सिल्वर कितने परसेंट होता है, तो सिल्वर होता ही नहीं है, बात ध्यान रखिएगा। यहाँ पर देख लीजिए, तो यहाँ पर 4 3 2 का आपको रेशियो दे रखा है, लेकिन कह रहा है कि चौवन किलोग्राम की ये धातु है, तो सबको जोड़ लीजिए, 4 3 7 2 9, 9 एक से बराबर चौवन ग्राम के, तो एक से बराबर छः के आ जाएगा। तो ये होगा जाकर के 24 के जी की, छः चौको चौबीस और छत्रिक अठारह और छः दूनी बारह, मतलब कि चौबीस अठारह बारह ये के जी में होंगी तीनों।
आप कह रहे हैं कि इसमें जिंक कितना जोड़ा जाए, ये रेशियो बन जाए कितना, दो पाँच एक का बन जाए रेशियो, ठीक है। जिंक जोड़ना है आपको, जिंक जोड़ना है मतलब कि ये वाला जिंक जोड़ना है, तो कापर और निकिल तो वैसे ही वैसे रहेंगे। 24 किलोग्राम पहले थे, ये 12 किलोग्राम पहले था, तो जब जिंक जोड़ा जाए तब ये सेम ही रहे। तो ऐसा आप क्या मल्टीप्लाई कर दें नीचे वाले समीकरण में कि ये 24 कापर बन जाए और निकिल 12 बन जाए, तो हम इसमें मल्टीप्लाई कर देते हैं पूरे समीकरण में 12 से नीचे वाले में। तो ये देखिए 12 से मल्टीप्लाई करेंगे तो बने कितना, इधर समझिएगा 24 और बारह पंचे साठ और इधर बनेगा 12। तो ये हमने 12 से मल्टीप्लाई किया तो हमारा कापर भी 12 आ गया और निकिल भी 12 आ गया, लेकिन जिंक जो है 18 से 60 हो गया, 18 से 60 हो गया, इसका मतलब जिंक हमने कितना जोड़ा, 42 केजी जोड़ा होगा। सही ऑप्शन होगा डी वाला ऑप्शन। समझ गए आप लोग। देखिए जिंक आप जोड़ रहे हैं तो कापर और निकिल तो समान ही रहेंगे ना, पहले 24 केजी के थे तो अभी भी आपको 24 बनाना पड़ेगा इसे, तो हमने 12 से नीचे वाले रेशियो में गुणा कर दिया तो ये 60 आ गया जिंक, इसका मतलब पहले 18 था अभी 60 हो गया, तो हमने 42 किलोग्राम जोड़ा होगा। सही ऑप्शन होगा लास्ट वाला ऑप्शन। बारह नंबर क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पर एक त्रिकोण आपको दिया गया है ए बी सी, चलिए बनाते हैं। देखिए यहाँ पर ए बी सी जो है एक त्रिकोण हम लोग बना लेते हैं। अब क्या कह रहा है, एम पक्ष जो है वो ए बी पर है, एम जो है यहाँ पर ए बी पर है, और क्या कह रहा है एन जो है वो ए सी पर है, एन ए सी पर है। इसको मिला लेते हैं, कोई पॉइंट आपको दिया गया है। तो क्या कह रहा है कि B M N C, B M N C जो यहाँ पर समलंब बना रहा है वो बना रहा है, ठीक है, तो समलंब बन गया हमारा। पक्ष एम एन और बी सी का रेशियो आपको दे रखा है सात और नौ का, तो एम एन का और बी सी का रेशियो सात और नौ का आपको दे रखा है, तो, तो, तो आपको त्रिकोण ए एम एन का क्षेत्रफल और समलंब का क्षेत्रफल की गणना करनी है रेशियो में हुई। चलिए प्रयास करिए बताने का। देखिए यहाँ पर देखिए प्रमेय लगेगी और आपको अगर त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना है तो सात का स्क्वायर कर दीजिए, सात का स्क्वायर त्रिभुज का क्षेत्रफल होगा, और अगर आपको इस पूरे त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना है तो नौ का स्क्वायर कर दीजिए, तो नौ का स्क्वायर पूरे त्रिभुज का क्षेत्रफल होगा। छोटे वाले कितना होगा उनचास, बड़े वाले का होगा नौ ने इक्यासी, तो अगर हम इक्यासी में से उनचास को घटा दें तो ये समलंब का क्षेत्रफल हमें मालूम चल जाएगा। तो इक्यासी में से उनचास घटाएंगे तो आ जाएगा बत्तीस। तो आपका त्रिभुज का पूछे ऊपर वाले त्रिभुज का, ऊपर वाले त्रिभुज का उनचास होगा और नीचे वाले समलंब का कितना होगा बत्तीस। तो उनचास और बत्तीस का रेशियो होगा, कौन सा ऑप्शन सही ऑप्शन होगा, तीसरा वाला ऑप्शन जो है वो सही ऑप्शन होगा।
तेरह नंबर क्वेश्चन है, ए और बी एक साथ सात दिनों में एक कार्य को कर सकते हैं, बी और सी एक साथ आठ दशमलव सात पाँच दिनों में कर सकते हैं, ए उसी काम को साढ़े दस घंटों में कर सकता है, तो सी को शेष कार्य को पूरा करने में कितना दिन लगेंगे? ये क्वेश्चन जो है गलत ढंग से लिखा गया और इसके ऑप्शन भी गलत हैं। सी को शेष कार्य को पूरा करने में कितने दिन लगेंगे, तो ये बताओ भाई सी पहले कब कार्य किया था? तो यहाँ पर देख लीजिए, ये प्रश्न में पूछना चाहिए था सी पूरे कार्य को कितने दिन में करेगा, शेष यहाँ पर से हटा देना चाहिए था, तब पूछना चाहिए था, और तब हम निकालने का प्रयास करेंगे तो इस ऑप्शन भी आपको ऑप्शन नहीं मिलेंगे। चलिए करके आपको बताते हैं, आप लोग भी गलती को समझिए। ए प्लस बी जो है वो सात दिनों में करते हैं, B plus G B plus C जो है आठ दशमलव सात पाँच दिन में करते हैं, और ए उसी काम को टेन पॉइंट फाइव दिन में करता है। इसे समझिए, तो इनका हम लोग क्या करते हैं, एलसीएम लेंगे। तो एलसीएम लेंगे, पहले हम इसे दशमलव से हटा देते हैं। आप बटे में सौ करेंगे, इसके बटे में दस करेंगे तो ये बनेगा, अगर काटेंगे आप यहाँ पर से तो पैंतीस बटे चार बनेगा, और इसे काटेंगे तो ये बनेगा इक्कीस बटे दो। आप क्या करिए, सात पैंतीस बटे चार इक्कीस बटे दो को एलसीएम लेंगे तो सबसे पहले ऊपर वालों का एलसीएम आएगा, ऊपर वाले का एलसीएम आ जाएगा सात मल्टीप्लाई पाँच मल्टीप्लाई तीन, और नीचे वाले का क्या आता है एचसीएफ। आपने भिन्न का एलसीएम निकालना सीखा होगा तो ऊपर वाले का हम लोग एलसीएम निकालते हैं, नीचे वाले का एचसीएफ, तो नीचे का एचसीएफ आ जाएगा एक, तो इसका जो एलसीएम आ जाएगा सात मल्टीप्लाई पाँच मल्टीप्लाई तीन आ जाएगा। तो अब हम लोग ए प्लस बी की क्षमता निकालते हैं, तो सात मल्टीप्लाई पाँच मल्टीप्लाई तीन में अगर हम सात का भाग करेंगे तो ए प्लस बी की क्षमता आ जाएगी पाँच तेई पंद्रह, ठीक है। बी प्लस सी की क्षमता आ जाएगी कितनी, बारह, और ए की क्षमता आ जाएगी इस, इसमें से इसको भाग करेंगे इक्कीस बटे दो को, तो ए की क्षमता आ जाएगी दस, तो यहाँ पर से ए की क्षमता दस आ गई और ए प्लस बी की क्षमता पंद्रह है, इसका मतलब बी की क्षमता पाँच होगी। अगर बी की क्षमता पाँच है और बी प्लस सी की क्षमता बारह है तो सी की क्षमता कितनी होगी, सात पाँच बारह। सी की क्षमता सात होगी और टोटल कार्य कितना है, सात गुणे पाँच गुणे तीन है, तो टोटल कार्य इतना है और सी की क्षमता एक दिन में सात करने की है तो सी कितने दिन में करेगा, पाँच तेई पंद्रह दिन में करेगा, पाँच तेई पंद्रह दिन में करेगा, तो यहाँ पर सी पूरा कार्य को पंद्रह दिन में करेगा। ये ऑप्शन आपको पंद्रह इसमें नहीं दिया गया, इस हिसाब से ये प्रश्न जो है वो गलत है। इसमें तीस ऑप्शन दिया गया, सही ऑप्शन आप लोग करिएगा। सी जो है पूरे कार्य को पंद्रह दिन में करेगा, तो ये ऑप्शन आना चाहिए था, इसमें प्रश्न में आना चाहिए था, लेकिन ये ऑप्शन आया ही नहीं है, इसलिए मेरे हिसाब से ये प्रश्न गलत है। चौदह नंबर क्वेश्चन है, सूरज की धनराशि रवि की धनराशि के चार गुनी है, रवि की धनराशि आदित्य की धनराशि की सोलह गुनी है, आदित्य और सूरज की धनराशि का आपको रेशियो बताना है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ से आप स्टार्ट करिए, रवि की धनराशि आदित्य की धनराशि की सोलह गुनी है, तो रवि यहाँ पर लिख लीजिए, आदित्य यहाँ पर लिख लीजिए और इधर लिख दीजिए सूरज। ठीक है, क्या कह रहा है, रवि की धनराशि आदित्य की धनराशि की सोलह गुनी है तो सोलह हो जाएगा और इसका रेशियो एक का हो जाएगा, सोलह गुनी हो गई। सूरज की धनराशि रवि की धनराशि की चार गुनी है तो सोलह ही है तो ये चौंसठ होगा, चौंसठ सोलह एक का रेशियो होगा। आपसे क्या पूछ रहा, आदित्य और सूरज की धनराशि का रेशियो, तो आदित्य एक है और सूरज चौंसठ है, तो एक और चौंसठ का रेशियो होगा। कौन सा ऑप्शन सही ऑप्शन होगा? दूसरा वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, दो व्यक्ति क्रमशः एक ही दिशा में साइकिल चला रहे हैं। ठीक है, समझिएगा, एक ही दिशा मतलब कि इसी डायरेक्शन में दोनों साइकिल चला रहे हैं। वहीं से नियत गति से यात्रा करने वाली एक ट्रेन गुजरती है, इनके बगल से एक ट्रेन भी गुजरती है और पहले को वो आठ सेकंड में, दूसरे को आठ दशमलव चार सेकंड में पार करती है। पहला व्यक्ति नौ किलोमीटर पर घंटे की रफ्तार से साइकिल चला रहा है और दूसरा बारह घंटे की रफ्तार से साइकिल चला रहा है, तो ट्रेन की आपको गति निकालनी है। देखिए, ट्रेन जब एक ही डायरेक्शन में जाती है तो जो स्पीड होती है वो आपस में घट जाती है। अगर हम लोग मान लेते हैं कि ट्रेन की स्पीड जो है एस है, तो पहले वाले व्यक्ति को पार करेगी उस समय इसकी स्पीड होगी एस माइनस नाइन, समझिएगा। जब दूसरे को पार करेगी तो उसकी स्पीड घट जाएगी एस माइनस बारह। तो ये आप समझ गए कि एक ही डायरेक्शन में जाती हैं तो स्पीडें जो होती हैं आपस में घट जाती हैं। अब चाल बराबर दूरी बटे समय होता है, तो दूरी इसमें सेम रहेगी क्योंकि गाड़ी की लंबाई जो होगी वो चेंज नहीं होगी, दूरी सेम रहेगी तो दूरी को हम लोग बराबर कर देंगे, तो चाल बराबर दूरी बटे समय, चाल और समय को हम लोग मल्टीप्लाई करके बराबर कर दें। तो पहले देखिए, पहले व्यक्ति के लिए चाल कितनी होगी, एस माइनस नाइन, जब पार करेगी तो चालें आपस में घट जाएंगी। समय कितना लग रहा है, आठ सेकंड का, बराबर कर दीजिए इसे। दूसरे वाले को पार करेंगे तो एस माइनस बारह और समय कितना लग रहा है, एट पॉइंट फोर सेकेंड। देखिए सेकंड से सेकंड यहाँ पर कट जाएगा, इसलिए चेंज करने की आपको आवश्यकता नहीं है, किलोमीटर पर आवर में ही उत्तर आएगा इसका। अब इसका मल्टीप्लाई कर लीजिए, एट एस माइनस बहत्तर बराबर eight point four S minus बारह का एट पॉइंट फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो सौ दशमलव आठ आ जाएगा। ठीक है, अभी घटा लेंगे तो पॉइंट फोर एस बराबर आ जाएगा अट्ठाईस पॉइंट एट के, तो पॉइंट से पॉइंट कट जाएगा, एस बराबर कितना आ जाएगा, एस बराबर आ जाएगा बहत्तर के। तो बहत्तर किलोमीटर पर आवर जो आएगी वो ट्रेन की गति आ जाएगी, जो हमने एस माना था वो बहत्तर आ जाएगा। सही ऑप्शन कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, डी वाला ऑप्शन सही ऑप्शन हो जाएगा। सोलह नंबर क्वेश्चन है, एक टैंक में दो पाइपें भरी हैं, पाइप एम टैंक को भरने के लिए और पाइप एन जो है टैंक को खाली करने के लिए। यदि पाइप एम टैंक को पूरी तरह से भरने में 45 घंटे लेता है और पाइप एन पूरी तरह से भरे टैंक को खाली करने में 90 घंटे लेता है, तो आधे खाली टैंक को भरने में कितने घंटे लगेंगे ये आपको बताना है। तो चलिए क्षमताओं को हम लोग निकाल लेते हैं। एम भरने वाला है, एन खाली करने वाला है, ये 45 घंटे में भरता है, ये 90 घंटे में खाली कर देता है। इन दोनों का एलसीएम जो हो जाएगा कितना आएगा 90। क्षमता कितनी आ जाएगी एम की, दो आ जाएगी और एन की एक आ जाएगी। मतलब जो टंकी हमारी है, हमने मान लिया कि वो 90 लीटर की है, तो एम एक घंटे में दो लीटर भरता है और एन जो है एक घंटे में एक लीटर भरता है। तो अब अब देखिए 90 लीटर की टंकी है, अगर दोनों को एक साथ खोल दिया जाए तो ये दो भरेगा, ये एक खाली कर देगा, तो एक घंटे में एक ही भरेगा, तो पूरी टंकी 90 घंटे में भरेगी, पूरी टंकी 90 घंटे में भरेगी। लेकिन आपसे पूछ रहा है आधी खाली टंकी अगर हो तो आधी टंकी भरने में कितना समय लगेगा, पूरे में लग रहा था 90, तो आधे में लगेगा 45 घंटे। सही ऑप्शन होगा इसका पहला वाला ऑप्शन। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, दो संख्याओं का रेशियो आपको सत्रह और अट्ठाईस का दे रखा है, इनमें से छोटी संख्या में अगर हम छः जोड़ दें तो अनुपात चेंज होकर के तेरह और बीस का बन जाता है, तो बड़ी वाली संख्या का मान आपको निकालना है। रेशियो आपको सत्रह और अट्ठाईस का दे रखा है, तो हम लोग क्या करते हैं, इन्हें एक्स के रूप में मान लेते हैं और कह रहा है छोटी वाली संख्या में छः जोड़ दें, तो ऊपर वाली संख्या छोटी ही होगी, छः जोड़ दें तो तेरह और बीस का रेशियो बन जाता है। तो यहाँ पर से आप तिर्यक मल्टीप्लाई करके x की वैल्यू निकाल लीजिएगा, तो x की वैल्यू आ जाएगी पाँच। अगर x की वैल्यू पाँच आ गई तो बड़ी संख्या कितनी होगी, बड़ी संख्या मतलब कि 28 मल्टीप्लाई पाँच कर देंगे तो 140 आ जाएगा, बड़ी संख्या 140 आ जाएगी। ठीक है, आसान सा क्वेश्चन था, सही उत्तर दूसरा ऑप्शन हो जाएगा। अठारह नंबर क्वेश्चन है, देखिए मैथ का क्वेश्चन है लेकिन रीजनिंग के ढंग से ही पूछा गया। X square minus Y square का मूल्य आपको पता करना है और मूल्य आप कैसे पता कर सकते हैं, ये दो आपको कथन दिए गए। वैसे रीजनिंग का सेक्शन क्वेश्चन है लेकिन ये मैथ का पूछा गया इसलिए आपको मैथ में करा रहे हैं। यहाँ पर देखिए मूल्य पता करने के लिए आपके लिए दो कथन है, बताइए कौन से कथन आपको पर्याप्त लगेंगे। X square minus Y square बराबर क्या होता है, एक्स माइनस वाई एक कोष्टक में और एक्स प्लस वाई एक कोष्टक में, तो ये दोनों वैल्यू आपको चाहिए होंगी। ये वैल्यू आपको सिक्स दी गई, ये वैल्यू आपको दो दी गई है, तो इसका उत्तर आ जाएगा बारह। तो बारह आएगा, लेकिन कैसे आया, आपने दोनों कथनों का उपयोग किया तो एक साथ दोनों पर्याप्त होने चाहिए इसका उत्तर देने के लिए। सही ऑप्शन होगा चौथा वाला ऑप्शन। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, एक व्यक्ति को जनवरी में चार पैकेट प्राप्त हुए जिनका औसत भार 300 ग्राम था और फरवरी में आठ पैकेट प्राप्त हुए जिनका औसत भार 400 ग्राम था। व्यक्ति द्वारा दोनों महीने में प्राप्त सभी पैकेटों का औसत भार आपको ग्राम में ज्ञात करना है। चलिए आसान सा क्वेश्चन है औसत का। देखिए चार पैकेट का औसत भार आपको दिया हुआ है तो चार पैकेट का भार कितना होगा, चार तीन बारह, बारह सौ ग्राम होगा। और आठ पैकेट का टोटल योग कितना होगा, आठ आठ चौक बत्तीस, बत्तीस सौ होगा, ठीक है। अब टोटल कितने पैकेट हैं, आठ चार बारह, बारह पैकेट हैं। इन दोनों को जोड़ लेंगे तो आ जाएगा चवालीस सौ बटे बारह, बारह पैकेट है ना। अब भाग करेंगे चवालीस सौ में बारह का तो तीन सौ छाछठ दशमलव छः सात ग्राम जो आ जाएगा वो औसत भार आ जाएगा सभी पैकेटों का, ठीक है। तो सही ऑप्शन कौन सा ऑप्शन आ जाएगा, दूसरा ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। बीस नंबर क्वेश्चन है, दो धनात्मक संख्याओं का लासा उनके मासा से तीन गुना है। यदि लासा और मासा का गुणनफल आपको आठ सौ सड़सठ दिया गया हो तो संख्याएं आपको ज्ञात करनी है। देखिए प्रश्नानुसार क्या कह रहा है, लासा उनके मासा से तीन गुना है। अगर हमने मासा मान लिया x तो लासा कितना होगा, थ्री एक्स। और आपने पढ़ा होगा मासा गुणे लासा बराबर पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या। और देखिए मासा और लासा का आपको आगे गुणनफल भी दे रखा है आठ सौ सड़सठ, तो तीन से भाग कर दीजिए, कितना आ जाएगा यहाँ पर दो आठ नाइन आ जाएगा। तो एक्स स्क्वायर बराबर दो सौ नवासी, तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा सत्रह के। तो एक्स बराबर सत्रह के आ गया तो उसका मासा सत्रह होगा और लासा सत्रह तो इक्यावन होगा, याद रखिएगा, ठीक है, समझ गए। अब आपने पढ़ा होगा पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर लासा गुणे मासा, तो लासा गुणे मासा तो आपको इक्यावन और सत्रह दे रखा है, तो पहली संख्या यहाँ पर सत्रह होगी, दूसरी संख्या इक्यावन होगी, ये भी हो सकता है। तो सही ऑप्शन हमारा पहला ऑप्शन होगा, ठीक है। तो उस आप समीकरण का यूज कर लीजिएगा, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर लासा गुणे मासा, और लासा गुणे मासा आपको दे ही रखा है सत्रह और इक्यावन, तो यही संख्याएं होंगी, पहली संख्या दूसरी संख्या, ठीक है। पहला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, छः नौ बारह तेरह पंद्रह से विभाजित होने वाली सबसे बड़ी चार अंकों की आपको संख्या बतानी है। ऐसा क्वेश्चन मैंने आपको Railway Group D का पिछला जो सेट कराया था उसमें आपको कराए हुए हैं। तो कैसे मैंने कराया था, अगर इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जाए तो छः नौ बारह पंद्रह को सबसे पहले इसका एलसीएम ले लीजिए। गुणनखंड मेथड से आप लोग एलसीएम निकालना जानते होंगे, इसका एलसीएम आ जाएगा तेईस सौ चालीस, ठीक है, निकालिएगा। अगर आप group d की तैयारी करें तो आपको एलसीएम निकालना आना चाहिए। तेईस सौ चालीस एलसीएम आ गया और चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या होती है नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे, लेकिन वो संख्या आपको नहीं बतानी है, वो संख्या बतानी जो इनसे विभाजित हो। तो तेईस सौ चालीस से अगर इसमें भाग चला जाता है तो यही संख्या होगी, नहीं तो फिर हमें कुछ घटाना पड़ेगा तो बढ़ाना पड़ेगा। तो तेईस सौ चालीस से हम क्या करेंगे, नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे भाग कर देंगे। कितनी बार जाएगा, चार बार जाएगा, कितना आ जाएगा, चार चौको सोलह, चार तीन बारह एक तेरह, चार दूनी आठ, एक नौ। यहाँ पर इसे घटाएंगे कितना आ जाएगा, छः सौ तीस आ जाएगा, तो यहाँ पर नाइन आएगा, छः सौ उनतालीस आ जाएगा। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि हमको शेषफल प्राप्त हुआ छः सौ उनतालीस। अगर हम इस संख्या में छः सौ उनतालीस घटा दें तो ये संख्या तेईस सौ चालीस से पूर्णतः विभाज्य हो जाएगी। तो हम नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे से छः सौ उनतालीस घटा देंगे तो हमें उत्तर प्राप्त हो जाएगा नौ हज़ार तीन सौ साठ। तो सही ऑप्शन कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? सी वाला ऑप्शन सही ऑप्शन हो जाएगा। जो शेषफल आए उसे आप घटा दीजिए तो वो संख्या आपको प्राप्त हो जाएगी चार अंकों की सबसे बड़ी। बाईस नंबर क्वेश्चन है, तिरसठ लोग 126 दिनों में तालाब को खोद सकते हैं, अट्ठाईस लोग उसे कितने दिन में खोदेंगे ये आपको बताना है। चलिए बढ़िया क्वेश्चन है, लेकिन आसान क्वेश्चन है। तिरसठ लोग 126 दिनों में खोद रहे हैं तो अट्ठानवे लोग माना एक्स दिनों में खोदेंगे, कितने से कटेगा? चौदह सत्ते अट्ठानवे और चौदह नवैया एक सौ छब्बीस, अब यहाँ पर सात नवाई तिरसठ, तो यहाँ पर x की वैल्यू आ जाएगी इक्यासी। तो सही ऑप्शन कौन सा ऑप्शन आ जाएगा? तीसरा ऑप्शन सही ऑप्शन आ जाएगा। तेईस नंबर क्वेश्चन है, b का मान क्या होगा जिसके लिए द्विघात फलन x square minus four b x plus nine का न्यूनतम मान माइनस सत्ताईस होगा। चलिए करने का प्रयास करिए, बढ़िया क्वेश्चन है। देखिए इसका न्यूनतम मान अगर माइनस सत्ताईस है तो x square minus four b x plus nine को माइनस सत्ताईस के बराबर कर देंगे तो माइनस सत्ताईस इधर आकर के प्लस सत्ताईस बराबर जीरो बना लेगा। तो यहाँ पर से सत्ताईस और नौ जोड़ करके छत्तीस हो जाएंगे, तो छत्तीस हो गए। अब आपको देखिए यहाँ पर लगाना पड़ेगा, अगर इसका मान जीरो के बराबर, इस समीकरण का मान जीरो के बराबर है तो बी स्क्वायर बराबर फोर ए सी के इक्वल होगा, ठीक है। बी स्क्वायर बराबर फोर ए सी के इक्वल होगा, तो यहाँ पर बी की वैल्यू कितनी है, माइनस फोर बी, इसका स्क्वायर करेंगे तो सोलह बी स्क्वायर बनेगा, और फोर ए सी, ए जो होता है वो एक्स स्क्वायर के पहले का कोफिशिएंट होता है, तो चार मल्टीप्लाई एक और सी यहाँ पर आपको छत्तीस आपने निकाला हुआ है, सत्ताईस और नौ को जोड़ करके तो छत्तीस हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर आप काटने का प्रयास करिए, चार चौको सोलह और चार नवा छत्तीस, तो एक्स स्क्वायर बराबर नाइन आ गया। एक्स स्क्वायर बराबर नाइन आ गया, तो एक्स की वैल्यू प्लस माइनस तीन में होती है, तो या तो तीन हो सकता है तो या तो माइनस तीन हो सकता है। तो कौन सा ऑप्शन सही ऑप्शन होगा? लास्ट वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शांत दशमलव या फिर टर्मिनेटिंग डेसिमल है, ठीक है। अब देखिए शांत का मतलब आपसे क्या पूछा गया है, अगर आप हर से अंश में भाग दें और उसकी वैल्यू दशमलव के कुछ स्थान पर निश्चित हो जाए, बार बार रिपीट होकर के नहीं आ रही है, इसका मतलब वो शांत हो गया। अगर रिपीटिशन के बाद भी तक आ रही है और कभी भी ख़त्म नहीं हो रही, इसका मतलब अशांत है। तो इसके लिए आप देखिए चारों को देखने पर आपको किस प्रकार से आप समझेंगे कि शांत है कि अशांत है। तो यहाँ पर देखिए एक बटे बत्तीस लिखा है, तो यहाँ पर ट्रिक होती है, अगर अपान में इसके बन रहा है टू की पावर एन या फाइव की पावर एन या टू की पावर एन मल्टीप्लाई फाइव की पावर एन बन रहा है तो वो शांत दशमलव में होगा। तो यहाँ पर देखिए बत्तीस जो है वो टू की पावर फाइव में आता है, इसका मतलब टू की पावर एन के रूप में ये बन रहा है, एक बटे बत्तीस ये शांत होगा, इसको आप सही करके आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है, सही ऑप्शन होगा पहला वाला ऑप्शन। अब दूसरी तरह से आप अशांत को कब देखते हैं, अशांत को देखने के लिए अगर मल्टीपल में एक बटे मतलब कि हर में अगर आपको मल्टीपल मिल रहा है तीन का या सात का मल्टीपल मिल रहा है या फिर आपको ग्यारह का मल्टीपल मिल रहा है या तेरह का मल्टीपल मिल रहा है तो वो अशांत में होंगे। जैसे कि यहाँ पर देखिए चौबीस आपको मिल रहा है तो तीन का मल्टीपल है तो ये अशांत होगा। छियानवे भी तीन का मल्टीपल है, ये भी अशांत होगा। अड़तालीस भी तीन का मल्टीपल है तो ये भी अशांत में होगा। इस प्रकार से आप चेक कर सकते हैं, क्योंकि जहाँ पर भी तीन आएगा हर में वो जा कर के आपको अशांत दशमलव बनाएगा, ये वैल्यू आती ही चली जाएगी, ख़त्म नहीं होगी। इसलिए आपको इस प्रकार से चेक कर लेना है। तो मैंने आपको इस सेट में लगभग 25 क्वेश्चन पूछे गए थे, मैंने आपको 24 क्वेश्चन कराए। चलिए एक प्रश्न आप लोग करने का प्रयास करिएगा। ये देखिए 25 नंबर क्वेश्चन है, आज का लास्ट क्वेश्चन होगा। 150 ग्राम पानी में 50 ग्राम चीनी घोल करके बनाए गए विलयन में मास प्रतिशत के जरिए मांस का सांद्रण आपको ज्ञात करना है, ठीक है। ये जो विलयन बना है उसका सांद्रण आपको ज्ञात करना है। ये क्वेश्चन मैंने आपको जब मैथ का सातवां सेट कराया था तो इसी प्रकार का एक क्वेश्चन कराया होगा। अगर आपने सातवां नंबर सेट का हमारा मैथ का देखा है तो उसे जा करके देखिएगा, वहाँ इस प्रकार के दो तीन क्वेश्चन जो हैं आपको इसी पैटर्न में इस सेट के वहाँ पर मिल जाएंगे। तो ठीक है, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आप लोगों ने इस सेट में कितने क्वेश्चन करने के प्रयास किए हैं, मैंने आपको 25 क्वेश्चन कराए, जिसमें एक से दो क्वेश्चन में रेलवे ने गलती की है, उसे भी आप लोग देख लीजिएगा, करने का प्रयास करिएगा अगर आप कुछ उत्तर निकाल पा रहे हैं तो ठीक है। तो 25 में से मेरी आशा है कम से कम आप इसमें से 20 तक करने का प्रयास करें। अगर गलत प्रश्न को हटा दें तो आप 20 प्रश्न करने का प्रयास करें। किसी प्रश्न में डाउट होता है कमेंट बॉक्स में कहिएगा, इस प्रश्न का उत्तर देने का प्रयास करिएगा। आपको हम लगातार इसी प्रकार सेट कराते रहेंगे। अगर आप लोग की इच्छा होगी तो हम आपको लगातार Railway Group D के मैथ के सेट कराते रहेंगे, ठीक है। साइंस भी आपको हम करा रहे हैं, रीजनिंग भी करा रहे हैं, तो आप लोग लगातार जुड़े रहिए, इस समय का फ़ायदा उठाइए। देखिए मैथ कब आपको आएगी, जब डेढ़ घंटा आपके पास समय होता है Railway Group D के एग्जाम में, ntpc के एग्जाम में भी आपके डेढ़ घंटा का समय था, तो उसके लिए आपको स्पीड चाहिए होती है मैथ में। स्पीड कब आती है, जब आप प्रैक्टिस करेंगे, ढेर सारे सवाल लगाएंगे पिछले सालों के, और भी एग्जाम के सवाल लगाइए। अगर आप group d के लगा रहे हैं तो एस एस सी जी एल के लगाइए, सी एच एस एल के लगाइए, एम टी एस के लगाइए, सारे सवाल लगाने का प्रयास करिएगा, तब आपकी स्पीड आएगी, तो आप डेढ़ घंटा में ढेर सारे मैथ के क्वेश्चनों को लगा सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।